दोस्तों कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। स्वागत है आप सबका एक बार फिर से diploma holders पर। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Hindustan Copper Ltd की तरफ से Diploma और बी बी टेक वालों के लिए वैकेंसी आई हुई है। यहाँ पर आपकी सुपरवाइज़र पोस्ट पर वैकेंसी है। लगभग सभी ब्रांचों को एलिजिबल किया गया है। यहाँ पर Civil, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, सर्वे और माइनिंग इंजीनियर्स एलिजिबल रहेंगे। सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पर आपका सीबीटी एग्जाम के आधार पर होगा। सैलरी यहाँ पर आपको ई जीरो ग्रेड की मिलने वाली है। बाकी की जानकारी हम आगे की वीडियो में डिस्कस करेंगे। उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि रेगुलर फॉर्म में आपको जॉब्स अपडेट मिलते रहें। इसके साथ ही आप टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिए। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हम हैं इनके ऑफिशियल नोटिस पर। नोटिस आपका Hindustan Copper Ltd की तरफ से 14 अगस्त को जारी किया गया है। यहाँ पर आप नोटिफिकेशन नंबर देख सकते हैं। बेसिकली यहाँ पर आपकी सुपरवाइजर पोस्टों पर वैकेंसी आई हुई है, जहाँ पर Diploma और बी बी टेक वाले अप्लाई कर पाएंगे। वीडियो में आगे जाने से पहले बात कर लेते हैं आपके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। अगर आपने बी बी टेक या फिर Diploma किया है रिस्पेक्टिव डिसिप्लिन में, अगर आपके पास एक्सपीरियंस है किसी भी सेंट्रल पब्लिक सेक्टर इंटरप्राइजेज का, गवर्नमेंट जॉइंट वेंचर कंपनी का, सेंट्रल गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन का या किसी भी स्टेट पब्लिक सेक्टर इंटरप्राइजेज का, सीपीएसई, स्टेट पीएससी या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन का, आप लोग यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। ये आपकी एक मिनीरत्न कंपनी है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का इंटरप्राइजेज है। तो यहाँ पर आपकी अलग-अलग पोजीशंस पर वैकेंसी आई हुई है। जैसे सबसे पहली वैकेंसी यहाँ पर रहने वाली है माइनिंग इंजीनियर्स के लिए। टोटल यहाँ पर उनचास पोस्टों पर वैकेंसी रहेगी। सर्वे इंजीनियर्स के लिए यहाँ पर दो पोस्टों पर वैकेंसी है। मैकेनिकल इंजीनियर्स के लिए दो, इलेक्ट्रिकल इंजीनियर्स के लिए यहाँ पर आठ पोस्टों पर वैकेंसी रहने वाली है। पहली वैकेंसी यहाँ पर रहने वाली है माइनिंग इंजीनियर्स के लिए। यहाँ पर आपको बताया है अगर आपने Diploma किया है माइनिंग इंजीनियरिंग में और मिनिमम आपके पास पाँच साल का वर्क एक्सपीरियंस है, आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। इसके साथ ही आपके पास फोरमैन का सर्टिफिकेट होना चाहिए। आगे आपको बताया है अगर आपने बी बी टेक किया है मैकेनिकल इंजीनियरिंग में और आपके पास दो साल का वर्क एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। अगली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है सर्वे पोस्ट पर। यहाँ पर आपको बताया गया है अगर आपने Diploma किया है सर्वे में और इसके साथ ही आपके पास मिनिमम फाइव ईयर का वर्क एक्सपीरियंस है और सर्वेयर का सर्टिफिकेट है, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। या फिर आपने बी बी टेक किया है माइनिंग इंजीनियरिंग या फिर civil इंजीनियरिंग में और आपके पास सर्वेयर का सर्टिफिकेट है, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। नेक्स्ट वैकेंसी यहाँ पर रहने वाली है मैकेनिकल इंजीनियर्स के लिए। अगर आपने Diploma किया है मैकेनिकल इंजीनियरिंग में, आपके पास पाँच साल का वर्क एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। या फिर आपने बी बी टेक किया है मैकेनिकल इंजीनियरिंग में मिनिमम आपके पास दो साल का वर्क एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। और लास्ट वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है इलेक्ट्रिकल इंजीनियर्स के लिए। अगर आपने Diploma किया है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में, आपके पास फाइव ईयर का वर्क एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। या फिर आपने बी बी टेक किया है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में, आपके पास दो साल का वर्क एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। बात कर लेते हैं आपके पे लेवल के बारे में। तो सैलरी यहाँ पर आपको ई जीरो ग्रेड की मिल जाएगी। सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पर आपका रिटन टेस्ट के आधार पर होगा। जो लोग भी यहाँ पर रिटन टेस्ट क्वालिफाई करेंगे उन्हें यहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा। अब बात कर लेते हैं आपके अप्लाई प्रोसेस के बारे में। तो अप्लाई प्रोसेस यहाँ पर आपका ऑफलाइन रखा गया है। इसके लिए आपको करना क्या है, आपको ये वाला एप्लीकेशन फॉर्म लेना है। इस वाले एप्लीकेशन फॉर्म को आप लोगों को बहुत अच्छी तरीके से फिलअप करना है और इसके साथ में आपके जितने भी ज़रूरी डॉक्यूमेंट हैं उन सबको आपको सेल्फ टेस्ट करना है और आपको भेज देना है इनके ऑफिशियल एड्रेस पर। एड्रेस आप यहाँ पर देख सकते हैं, general manager HR Hindustan copper limited, Tamra Bhavan one, Ashutosh Chaudhary avenue, Kolkata seven triple zero one nine. और ये सभी डॉक्यूमेंट आपके तेरह सितंबर तक इनके ऑफिशियल एड्रेस पर पहुंच जाने चाहिए। तो जो लोग भी इनके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को पूरा करते हैं आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। Thank you, शुक्रिया।